आज हम बनाएंगे कीमा फ्राइड मोमोज तो हम इसमें चीज भी आड़ करेंगे लेकिन आप बिना चीज के भी इसे बना सकते हैं बहुत ही टेस्टी और यमी बनता है तो चलिए देखते हैं इसे किस तरह बनाना है तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे डेड़ क मैदा तो इसे कप से नाप के लेंगे कप या फिर आप कोई भी कटोरी से नाप ले तो यह पर इस कप से मैं आप के लूँगे 1.5 कप मैदा और फिर इसमें आदा टीस्पुन नमक डालेंगे तो यहां पर हमने इसको आटा लगाने के लिए किसी भी तेल या घी का इस्तेमा कि आति व्енного करना नहीं कि और गाइए उसका तैयार लिए मिलत जाये और देखिजर तो इस तरह से अमिप उध्यायार गाइंए तैऑ आतोर इसको काउंटर से निकाल करने लूंगे और थोड़ा-ثोड़ा पानी लगाके हम इसे गुनेंगे इसको बिल्कुल सॉफ्ट करेंगे कम से कम चार से पांच मिन तक इस तरह से गुनना है और यहां पर देखी चार से पांच मिन्ट हो गए हैं बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और इसे हम बॉल में रखेंगे और इसे कवर करके रख देंगे साइड में और जब तक हम इसकी स्टफिंग बना लेंगे तो इस स्टफिंग बनाने के लिए प्रेशर कूकर में ऑफ यहां पर एक मिडियम साइज की प्यास को प्यास को फ्राय करेंगे बहुत जादա कलर कीमा वर किमा तो आप हैं पीफ का कीमा या च्छे कीमा और यह ले पीँद का कीमा या है चिकन का कीमा भी ले किमारा भीआः डीव कीद्गर तो यह कीमा एट करने के बाद इसे भी मिक्स करेंगे और इसमें डालेंगे हम दो टी स्पून भर के अध्रक लेसुन का पेस्ट और एक टी स्पून डालेंगे हरी मिर्चो का पेस्ट और इन सब चीज को डालने के बाद हम इसे अच्छे से बूनेंगे ताकि अध्रक लेसुन नमक या फिर आप टेस के अकॉर्डिंग नमक या और मिर्च एड़ कर सकते हैं फिर इसको हम एक मरता मिक्स करेंगे और यह देखिए जब तक कि सब कुछ अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता और फिर उम इसे कवर करके हाई फ्लेम पे एक मरता प्रेशर आने देंगे और मीडियम फ्लेम पे 10 से 12 मिन के लिए कुक कर लेंगे कीमा है तो बहुत पकने में बहुत टाइम नहीं लगता है बस 10 मिन बाद हम इसे चेक करेंगे प्रेशर को नेचरली रिलीज होने देंगे बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं अगर पानी हो तो बिल्कुल इसे अच्छे से ड्राय कर लें फिर यहां पर आदर टीस्पून गरब मसाला पाउडर और एक टेबल इस्पून डालेंगे बारी कटा हुआ हरा दन्या इन सब चीजों को भी बस अच्छे से मिक्स करना है फ्ले हो जाए और फिर दूसरे वरतर में ट्रांसफर करने के बाद यह देखेंगे आटा भी हमारा अच्छे से रेस्ट कर चुका है तो हम यह पर थोड़ा सा सूखा आटा लेंगे सूखा मैदा अब जितनी बड़ी हम पूरी बनाते हैं उतने बड़ा पेड़ा लेंगे तो आप इसे बेलना स्टार्ट करेंगे तो मोमोस को जो बनाने के लिए जो यह हमने आटा तयार करना है यह आटा बीच में पतला नहीं होना चाहिए बलके किनारे से यह पतला होना चाहिए और बीच में यह हलका सा मोटा होना चाहिए इस बात का आपने ध्यान रखना है इसको किना या दो टीस्पून आप जितनी भी स्टफिंग रखना चाहते हैं रखे तो यहां पर इसके ओपर हम चीज रखेंगे ग्रेट किया हुआ तो कोई सबी चीज जो भी आपको पसंदो मौजरेला या प्रोसेस चीज तो मैं यहां पर प्रोसेस चीज डाल रही हूं फिर इसको यह जाहां से इस इस तरह से कर लेंगे प्रेस कि साइट को प्रेस करेंगे और फिर इसके उधाकर यहां से एखनता कि दूसरे कोनी से यह देखिए इस तरह से यह हमारा एक मो ऑस्तार ना थैयार है यह एक मैं पुरे फ्रिधिन crisp वह पतांवंगी फोल्डिंग फिर दाले और आपको लोहि बहुत ज्यादा बढ़ी नहीं लेना है फिर इसमें हम सैम कीमा डालें और यहां पर डालेंगे चिज़ अफिर यह देखेए इस तरह से जिस साड़ी में ढ़्यों बनाते हैं लोग पूर दिर्खेस तरह से इस तरह से और यह इस तरह से इस तरह से और यह बस बनकर तयार है फिर हम इसको मुह को इस तरह से बनकर के पैक कर देंगे फिर यह इसे हलका सा प्रेस कर देंगे और यहाँ पर मैं तीसरे टाइप का मैं आपको बनाना बताऊंगी तो यह देखिए फिर से यहाँ पर कीमा और यह चीज रखेंगे तो अब बिना चीज कर सकते हैं Oui नचीज कर बहुत अच्छा लगता है लेकिन अगर चीज़ व टो चीज टेस्ट और बढ़ जाता है तो फिर से इसी तरह से चुन देंगे दो फिर से में सब्सक्राइब तहरे से बादय एक और यहां पर जो प्लेन साइड इसको छुन वाली साइड कर दें और यह तीसरे टाइप का मारा मूमोस बनकर तयार है उसारे बना कर तयार करेंगे आपको जो भी मेधध अच्छा लगे उस मेधध से आप बनाए फिर यहां पर हम तेल को गरम करेंगे मीडियम आज पर बहुत तेज गरम नहीं करना है और फिर यहाँ पर मैं तीनों एक-एक टाइप के momos को fry करके दिखाती हूँ उपको फिर यहाँ पर यह दूसरा वाला है और यहाँ पर यह तीसरा वाला है तो तीनों momos को ढाल देंगे और 4-5 मिन तक मीडियम फ्लेम पे इसे पकने देंगे और 4-5 मिन बाद हम इसकी साइट को चेंज करेंगे फिर हम इसकी साइट को चेंज करके इसे पकाएंगे जब तक किस में golden brown कलर नहीं आ जाता लेगिन जो इसकी फोल्डिंग वाली साइड है उसको थोड़ी देर तक पकाना है क्योंकि वहाँ पर आटा थोड़ा जादा होता है तो इसको थोड़ा जादा देर तक आप खुक करें और फिर देखिए जब बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर आ जाए गोल्डन ब्राउन तो इस स्टेज तक आप इसे पका लेंगे आपको जितना डाग कलर इसका करना है आप कर सकते हैं बट यह बिल्कुल परफेक्ट है तो इस तरह सारे मुमोस हम बना कर फ्राय कर लेंगे और इसे आप मुमोस की चटनी से यह फिस सॉस यह केचप से सर्फ करें यह फिक ग्रीन चटनी से सबसे बहुत तेस्टी लगता है फिर यह देखिए सारे मुमोस हम बना कर तयार कर लिए हैं तो उमीद करती हूँ कि मुमोस की यह रैसिपी आपको पसंद आई होगी अगर रैसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए चैनल पर नए हूँ तो सब्सक्राइब करना ना भूले और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए मिलती हूँ एक और रैसिपी के साथ जब तक के अपना बहुत सा खयाल रखिए थैंक्यू अला अफीज यह देखिए कितना जादा यह कि रिस्पी हमारा मुमोस बन कर तयार हुआ है बहुत ही जादा यमी और टेस्टी बना ह तो जरूर से ट्राइ कीजिए और अपना फीडबेक जरूर दीजिए थैंक्यू अला अफीज